Hello my YouTube family, welcome back to our channel shikhaqueen70. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं आज हम लेके आए हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल घर में बनाएंगे आज हम Paneer Korma Recepi, जो कि खाने में तो डिलीशियस है ही और बनाना बहुत सिंपल है। बिल्कुल कम मसालों में और बिल्कुल घर के मसालों में, कोई भी आपको एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट नहीं चाहिए इसमें। जो घर में मसाले पड़े होते हैं बस उसी से हम बिल्कुल ये restaurant style paneer korma बना के तैयार करेंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करके घंटा दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं restaurant Style Paneer Korma की रेसिपी। तो लेना है सबसे पहले आपको पनीर और उसको आपको स्क्वायर के फॉर्म में, ट्रायंगल फॉर्म में, जिसमें भी आपकी इच्छा हो आप काट सकते हैं। मैंने यहाँ स्क्वायर के फॉर्म में काटा है। और कढ़ाई में तेल गरम करना है और पनीर को बिल्कुल गोल्डन क्रिस्पी ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। देख सकते हो पनीर को ज़्यादा उलट पुलट ना करें जिससे पनीर टूट सकती है अगर आपकी फ्रेश पनीर है तो। देख सकते हैं तो हमारा पनीर यहाँ गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अब इसे हम निकाल के प्लेट में साइड कर लेंगे। फिर लेना है आपको प्याज, और प्याज को मैंने यहाँ लंबे लंबे स्लाइसेस के फॉर्म में कट करा है। ध्यान रहे अगर पनीर कोरमा की रेसिपी आप बना रहे हैं तो प्याज को लंबे लंबे स्लाइसेस के फॉर्म में ही कट करें। तो वही सेम कढ़ाई में ऑयल हल्का सा डाल के प्याज को डाल के क्रिस्पी क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम फ्राई करेंगे। और इधर तब तक प्याज हमारे फ्राई हो रहे हैं तब तक इधर मैंने लिया है टमाटर, तीन से चार टमाटर लिए हैं। मैं यहाँ पाँच से छः लोगों के लिए बना रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग टमाटर प्याज कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ तीन से चार टमाटर लिए हैं, उसको अच्छे से प्योरी बना लिया है। और इधर हमारा प्याज भी जो है वो गोल्डन क्रिस्पी ब्राउन हो चुका है, देख सकते हैं। तो इसे अब हम निकाल लेंगे और उसे भी पनीर वाले प्लेट में हम साइड में रख देंगे। उसके बाद क्या, ये जो प्याज हमने फ्राई करके रखा है इसे भी हम मिक्सी जार में डालेंगे और फिर इसमें सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो हम ऐड करने वाले हैं वो है दही। मैंने यहाँ फ्रेश दही का यूज़ करा है और इसे अच्छे से हम पीस लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे चार से पाँच काजू। हल्का दरदरा काजू रहे इसलिए बाद में डाला है, नहीं तो आप चाहें तो उसी टाइम भी ऐड कर सकते हैं। और इसे भी अच्छे से पीस लेंगे। फिर मैंने यहाँ लिए हैं तेल में कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, जैसे तेज़पत्ता, काली इलायची, हरी इलायची, लौंग, स्टार फूल, दालचीनी का टुकड़ा, जीरा, सब कुछ अच्छे से डाल के जावित्री भी मैंने ऐड करा है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच लहसुन का पेस्ट डाला है। फिर ऐड करेंगे हम टोमेटो प्यूरी। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक पका लेंगे, देख सकते हैं। फिर उसमें हम ऐड करेंगे नमक। एक से दो मिनट तक जब पक जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे नमक, जो टमाटर को गलने में बहुत हेल्प करता है। और इसी टाइम हम मसाले भी ऐड कर देंगे, जैसे मैंने यूज़ करा है one tablespoon Kashmiri red chilli powder, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, क्यूमिन सीड्स पाउडर, सबको अच्छे से डाल के मिक्स करेंगे। ये सब मसाले ईजिली घर में अवेलेबल होते हैं, कहीं भी आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है। और इसे ढक कर दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छे से ये कुक हो चुका है और बिल्कुल जो एक्स्ट्रा पानी था वो भी बिल्कुल सूख चुका है और ऑयल बहुत अच्छे तरीके से सेपरेट हो चुका है, देख सकते हैं आप।
उसके बाद इसमें जो हमने प्याज और कर्ड दही वाला मिक्सचर जो हमने बना के रखा था उसको भी इस वक्त हम इसमें ऐड कर देंगे। देख सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। जो मसाले लगे हुए हैं ना ग्राइंडर में, उसमें अच्छे से पानी डाल के उसको अच्छे से यूज़ कर लेंगे। उसको ज़रा सा भी वेस्ट नहीं करना भाई, उसमें काफ़ी मसाले लगे रहते हैं। देख सकते हो आप, मैंने उसी जार में पानी डाला और अच्छे से मिक्स कर दिया ग्रेवी में। तो जितनी आपको ग्रेवी रखनी है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। दो से चार मिनट तक कुक करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम। अगर आप डालें तो अच्छी बात है, ना डालें आप स्किप भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। इसे थोड़ा टेस्ट इन्हेंस होता है इसलिए मैंने यूज़ करा है। फिर इस वक्त हम ऐड करेंगे कसूरी मेथी और पनीर जो हमने फ्राई करके रखे थे वो सबको अच्छे से डाल के एक से दो मिनट तक फिर से कुक करेंगे। और इसी वक्त मैंने ऐड करा है इसमें धनिया पत्ता और मिर्च। मिर्च को मैंने यहाँ तीन से चार लिया है। अगर आपको तीखा खाना पसंद हो तो आप ऐड करें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। मिर्ची को मैंने बीच से काटा है और धनिया पत्ता को स्प्रेड करा है। और उसके बाद एक से दो मिनट तक फिर से कुक करेंगे और लास्ट ऐड करेंगे हम गरम मसाला, क्योंकि गरम मसाला का जो फ्रेगनेंस होता है ना वो लास्ट में ही डालने के बाद, ढक के पकाने के बाद आता है, जो बहुत अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं हमारा ये Paneer Korma Recipi जो है बनके तैयार है। गर्मा गर्म आप इसे सर्व करें, आप चाहें तो फिर से गार्निश कर सकते हैं धनिया पत्ते से। तो इसे चलिए हम निकालते हैं प्लेट में और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। आप चाहें तो रोटी, चावल, नान, पराठा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत अमेजिंग रेसिपी है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और घंटा दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, subscribe.